Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 23 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि यदि आप हमारा डेली जो आप हमारा पेड मटेरियल है, PDF मटेरियल, इसको बाय करते हैं तो ये सभी कंटेंट आपको हमारी इसी ऐप पर Available हो पाएगा। साथ ही आप फ्री Current Affairs क्वेश्चंस भी यहाँ से अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो नेशनल, इंटरनेशनल, स्टैटिक, इस सभी तरह की जो भी जीके होती है सभी की PDF हम आपको प्रोवाइड कराते हैं। कोई भी आपका डाउट हो तो हमें कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। भारत ने एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी पुरुष हॉकी टूर्नामेंट में कांस्य पदक जीतने के लिए किस टीम को हराया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option B. So India defeated Pakistan team to win the bronze medal at the Asian Champions Trophy men's hockey tournament. देखिए, सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए ये टूर्नामेंट हुआ कहाँ है। टूर्नामेंट का नाम है Asian Champions Trophy men's hockey tournament. ये हुआ है मौलाना बसानी हॉकी स्टेडियम, ढाका, बांग्लादेश में। तो यहाँ पर जो भारत है, जो कि ओलंपिक ब्रॉन्ज मेडलिस्ट है, इसने पाकिस्तान को 4-3 से हराकर ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है। आपको जानना चाहिए इस टूर्नामेंट का चैंपियन कौन बना? ये साउथ कोरिया बना है। रनर अप यानी कि दूसरे पोजीशन पर जापान रहा और तीसरी पोजीशन पर रहा है अपना भारत। साथ ही आपको जानना चाहिए कितनी टीम्स ने पार्टिसिपेट किया। देखिए, शुरुआत में 6 टीम्स ने पार्टिसिपेट किया, करने वाली थी, लेकिन मलेशिया जो है कोविड नाइन्टीन रिस्ट्रिक्शंस के कारण यहाँ से विड्रॉ कर गई मलेशिया। तो इसलिए 1 2 3 4 5 केवल इन 5 कंट्रीज़ ने ही इसमें पार्टिसिपेट किया है, India, South Korea, Pakistan, Japan and Bangladesh. तो ये भी आप याद रखेंगे, 5 कंट्रीज़ ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है। मलेशिया ने कोई भी मैच नहीं खेला। उस भारतीय शटलर का नाम बताइए जिसे 5 अन्य लोगों के साथ बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option A. So Indian shuttler या फिर badminton player PV Sindhu has been appointed as a member of the Badminton World Federation's Athletes Commission alongside 5 others. देखिए, कोई भी अवार्ड मिलता है या फिर कोई भी इस तरह की नियुक्ति होती है तो आपको ये भी जानना चाहिए इनके अलावा और कितने लोगों को चुना गया है। तो अलॉन्ग साइड 5 अदर्स, तो 5 और लोगों को जो है इसमें चुना गया है, यानी टोटल 6 लोग हैं ये। तो देखिए, इंडिया की 2 टाइम ओलंपिक मेडलिस्ट हैं शटलर पीवी सिंधु, तो इनको badminton world federation athletes commission के मेंबर के रूप में जो है चुना गया है। इनके अलावा 5 और लोगों को चुना गया है। ये कौन है ये हमें जानना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। 2025 तक इनका कार्यकाल रहने वाला है। अच्छा, हाल ही में एक एग्जाम हुआ था, मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया था, उसमें पूछा था पीवी सिंधु का पूरा नाम क्या है।
देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, पीवी सिंधु नाम हमारे सामने कितनी बार आता रहता है, पर फिर भी बहुत कम होंगे जिन्होंने जानने की कोशिश की हो कि पीवी सिंधु का पूरा नाम क्या है। तो यह पुसारला वेंकटा सिंधु, तो ये आप याद रखेंगे, पूछ लेते हैं इस तरह से। ट्रू कॉलर की ग्लोबल स्पैम रिपोर्ट में भारत की रैंक क्या है? सही आंसर है यहाँ पर option A. So India's rank on the Truecaller's globe global spam report is fourth. देखिए ट्रू कॉलर ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसका नाम है ग्लोबल स्पैम रिपोर्ट, यानी कि सबसे ज़्यादा स्पैम कॉल्स कहाँ पर आती हैं। तो इस मामले में भारत फोर्थ पोजीशन पर है। और इसमें ये कहा है कि सेल्स और टेली मार्केटिंग कॉल्स में काफ़ी इजाफा देखा गया है, क्योंकि भारत इससे पहले नाइन्थ पोजीशन पर था, अब जो है फोर्थ पोजीशन पर जंप कर गया है। सबसे ज़्यादा कॉल्स आती हैं सेल्स से रिलेटेड, फिर फाइनेंशियल सर्विसेज से रिलेटेड, फिर न्यूसेंस एंड फिर स्कैम। बाकी आपको जानना चाहिए पहले नंबर पर कौन है, किस कंट्री में सबसे ज़्यादा परेशान है लोग इस तरह कॉलों से, वो है ब्राज़ील। सेकंड पोजीशन पर है पेरू। यदि हम इस तरह से चार्ट देखें तो ब्राज़ील, पेरू और तीसरे नंबर पर है यूक्रेन। चलिए आगे बढ़ते हैं। डीआरडीओ द्वारा किस स्वदेशी रूप से विकसित सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? सही आंसर होगा option A. So indigenously developed surface to surface missile Pralay was successfully flight tested by the DRDO. देखिए डीआरडीओ मतलब defence research and development organisation, तो इसने एक इंडिजिनसली डेवलप यानी भारत में पूरी तरह से डेवलप हुई है सरफेस टू सरफेस मिसाइल है प्रलय। कहाँ से लॉन्च किया है? Doctor APJ Abdul Kalam island. कहाँ पर है ये? उड़ीसा में है। ये आप याद रखें, क्वेश्चन इस तरह से बन जाता है कि किस टाइप की मिसाइल है, सरफेस टू एयर, ठीक है, या एयर टू एयर या फिर सरफेस टू सरफेस, तो याद रखेंगे सरफेस टू सरफेस मिसाइल है ये। और इसकी रेंज है 150 टू 500 किलोमीटर्स और इसको मोबाइल लॉन्चर से भी लॉन्च किया जा सकता है। बाकी आपको जानना चाहिए डॉक्टर जी सतीश रेड्डी कौन है? ये secretary of department of defence research and development, साथ ही डीआरडीओ के चेयरमैन हैं। बाकी आपको जानना चाहिए डीआरडीओ की स्थापना साल उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। कई बार पूछा जाता है डीआरडीओ की जो, जो स्थापना वर्ष है ये क्या है, 958। भारतीय उद्योग परिसंघ यानी सीआईआई द्वारा 2021 में सबसे नवीन भारतीय अनुसंधान संस्थानों में से किस आईआईटी को तालिका में शीर्ष पर रखा गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So IIT Roorkee was placed top of the table among the most innovative Indian research institutions in 2021 by Confederation of Indian Industry CII। देखिए जो ये कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री बॉडी का ये एक अपेक्स इंस्टीट्यूट है, तो इसने एक बताया है कि जो most innovative Indian research institute है 2021 में, ये आपका आईआईटी रुड़की है उत्तराखंड में।
तो इन्होंने बताया सेकंड पोजीशन पर आईआईटी मद्रास है और थर्ड पोजीशन पर है आपका Indian National Centre for Ocean Information Services Hyderabad. ये इंस्टीट्यूट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत कम आपको सुनने के लिए मिला होगा इसका नाम, लेकिन ये हैदराबाद में है। ये कई बार एग्जाम में पूछ ले जाते हैं इस तरह के इंस्टीट्यूट कि Indian National Centre for Ocean Information Services कहाँ पर है। आंसर होगा हैदराबाद। भारत हर साल किस दिन किसान दिवस मनाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So every year India observes farmers day और किसान डे ऑन दिसंबर 23। देखिए, किसान दिवस या फिर नेशनल फार्मर्स डे ये हर साल 23 दिसंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन जो भारत के फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर है चौधरी चरण सिंह, इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है। तो चौधरी चरण सिंह जुलाई 1979 से जनवरी 1980 तक भारत के प्राइम मिनिस्टर रहे। देखिए, जिनका शॉर्ट कार्यकाल होता है ना, उनका पूछ लेते हैं, पूछ लेते हैं कि 1979 से 1980 तक कौन प्राइम मिनिस्टर रहे। ये मैं आपको एक उस तरह के एग्जाम में बता रहा हूँ, जैसे बैंक का एग्जाम हो गया या फिर पीसीएस टाइप एग्जाम हो गए या फिर स्टेट रिलेटेड एग्जाम हो गए, जैसे हरियाणा का एग्जाम हो गया, ठीक है। तो इस तरह से पूछ लेते हैं। उत्तर प्रदेश का एग्जाम हो गया, यहाँ पर पूछ लेते हैं कि 1979 से 1980 तक कौन प्राइम मिनिस्टर रहे। तो आंसर होगा ये चौधरी चरण सिंह, ठीक है। तो क्योंकि इन्होंने किसानों के वेलफेयर के लिए काफ़ी काम किए हैं, इसलिए 23 दिसंबर को नेशनल फार्मर्स डे मनाया जाता है। आपको बता दें साल 2001 में जो है ये दिन मनाने का प्रस्ताव रखा गया था, तभी से ये मनाया जा रहा है। आपको बता दें जो चौधरी चरण सिंह हैं, इन्होंने किसान ट्रस्ट इसकी स्थापना की थी 23 दिसंबर 1978 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्तनपान के अनुकूल अस्पतालों की पहचान करने के लिए भारत भर के निजी अस्पतालों में शुरू की जाने वाली पहल का नाम बताइए। देखिए, काफ़ी कंफ्यूजिंग ऑप्शन है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देख लेते हैं option, baby friendly hospital initiative, breast feeding hospitals initiative, breast feeding hospitals network India या फिर breast feeding friendly hospitals initiative. तो यहाँ पर सही आंसर जो होगा वो आप, आपका ऑप्शन ए होगा, ठीक है। तो baby friendly hospital initiative is set to be launched in private hospitals across India to identify breastfeeding friendly hospitals. जानते हैं इसके बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, एक नया इनिशिएटिव शुरू किया जा रहा है जिससे जो माताएं हैं वो एक ऐसा हॉस्पिटल चुन पाएंगी जहाँ पर सबसे ज़्यादा फ्रेंडली हो, ब्रेस्ट फीडिंग कराना, स्तनपान कराना काफ़ी फ्रेंडली हो, आसानी से कराया जा सके, उनको भी अच्छा महसूस हो वहाँ पर, ठीक है। तो देखिए, Breast feeding promotion network of India, इसने association of health care providers of India के साथ मिलकर एक प्रोग्राम लॉन्च किया है। इस प्रोग्राम का नाम है बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव। तो इसमें हॉस्पिटल्स को टैग दे दिया जाएगा कि ये जो है ब्रेस्ट फीडिंग फ्रेंडली हॉस्पिटल है।
आपको बता दें ये जो बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव है BFHI, इसको साल उन्नीस सौ इक्यानवे नाइनटीन नाइन्टी वन में WHO और यूनिसेफ द्वारा शुरू किया गया था। भारत ने हालांकि इस इनिशिएटिव को शुरू में 1993 में अडॉप्ट किया था, लेकिन उसके बाद अपने हाथ खींच लिए थे 1998 में। अब फिर से भारत जो है इसमें, भारत में फिर से ये लॉन्च होने जा रहा है। चिली का अब तक का सबसे युवा राष्ट्रपति चुनाव राष्ट्रपति कौन बन गया है? प्रेसिडेंट इलेक्ट, इसकी हिंदी सही से ये कर नहीं पाया, ठीक है। प्रेसिडेंट इलेक्ट मतलब होता है जो प्रेसिडेंट चुन लिया गया है लेकिन अभी शपथ नहीं हुई है, उसने अभी ऑफिस नहीं संभाला है, उसको बोलते हैं प्रेसिडेंट इलेक्ट, ठीक है। तो सबसे युवा राष्ट्रपति यहाँ के बनने जा रहे हैं गैब्रियल बोरिक, यानी कि सही आंसर होगा option A. So Gabriel Boric has become Chile's youngest ever president elect. तो देखिए लेफ्टिस्ट हैं ये और ये चिले का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीत चुके हैं। ये सेबेस्टियन पिनेरा को सक्सीड करेंगे। चिले भी बोलते हैं इसको, चिले, और हम बोलते हैं चिली। इनकी पा-, पार्टी क्या है? Social convergence. और आपको बता दें चिली की अगर बात करें तो कैपिटल सैंटियागो है और करेंसी है चिलियन पेसो। मीडिया में भारत की मोस्ट विजिबल कॉर्पोरेट के रूप में कौन सी कंपनी 2021 की विजी की न्यूज़ स्कोर रैंकिंग में शीर्ष पर रही है? सही आंसर है option D. So Reliance Industries has topped 2021 Viziki news score ranking as India's most visible corporate in the media. जानेंगे इसके बारे में। देखिए जो विजी की न्यूज़ स्कोर रिपोर्ट एक लॉन्च की गई है विजी की द्वारा, तो इसमें ये बताया है सबसे ज़्यादा जो मीडिया में सबसे ज़्यादा मोस्ट विजिबल कौन सी कंपनी आती है। तो भारत की अगर बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा विजिबल रहती है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड, जो कि इंडिया की लार्जेस्ट कॉर्पोरेट है by revenues, profits and market value. दूसरे नंबर पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, तीसरे पर है भारती एयरटेल, फिर इन्फोसिस, फिर टाटा मोटर्स। अगर हम ग्लोबली बात करें तो पहले नंबर पर है फेसबुक, जो कि सबसे ज़्यादा विजिबल कॉर्पोरेट है, ठीक है, मीडिया में फेसबुक पहले नंबर पर है। दूसरे पर अल्फ़ाबेट इंक है जो कि गूगल की पेरेंट कंपनी है। तीसरे पर अमेजोन है, फिर एप्पल है, फिर सैमसंग है, सैमसंग है, फिर नेटफ्लिक्स और फिर माइक्रोसॉफ्ट। अगर हम ग्लोबली रिलायंस की बात करें तो ये एट्थ पोजीशन पर है। और आपको बता दें यदि हम स्टेट ऑन्ड फर्म की बात करें यानी कि किसी पीएसयू की बात करें तो यह है एनटीपीसी जो इस लिस्ट में है, यह है तेरहवें नंबर पर, थर्टीन्थ पोजीशन पर। कर्नाटक ग्रामीण बैंक ने केयर हेल्थ इंश्योरेंस लिमिटेड के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। आपको बताना है जो ये कर्नाटक ग्रामीण बैंक है ये किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक द्वारा प्रायोजित है यानी कि स्पॉन्सर्ड है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So Karnataka Gramin Bank has signed MOU with Care Health Insurance Limited. Karnataka Gramin Bank KGB is sponsored by Canara Bank.
देखिए बेलारी में इसका हेडक्वार्टर्स है कर्नाटक ग्रामीण बैंक का, जो कि केनरा बैंक से स्पॉन्सर्ड है। इसने केयर हेल्थ इंश्योरेंस लिमिटेड के साथ एक एमओयू साइन किया है। तो केयर हेल्थ इंश्योरेंस लिमिटेड के जो इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हैं, जो इंश्योरेंस स्कीम्स हैं, उसको कर्नाटक ग्रामीण बैंक अपने कस्टमर्स को ऑफर करेगा अपनी ब्रांचेस में। मास्टर कार्ड और किस पेमेंट गेटवे ने कार्ड आधारित भुगतानों के टोकेनाइजेशन के लिए भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option C. So Mastercard and Google announce the rollout of tokenization for Google Pay users transacting through Mastercard credit and debit cards. मैंने आपको बताया था टोकेनाइजेशन का मतलब क्या होता है, तो उसी के लिए मास्टर कार्ड और गूगल पे ने यहाँ पर एक एमओयू साइन किया है। आप यहाँ से पढ़ भी सकते हैं। With this collaboration Google Pay Android users can scan and pay across all Bharat QR enabled merchants, tap and pay and make in app transactions through their Mastercard debit and credit card. Digital motor बीमा उत्पादों के लिए किस सामान्य बीमा कंपनी ने फोन पे के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर होगा option A. So Edelweiss General Insurance Company has partnered with PhonePe for digital motor insurance products. देखिए जो एडलविस जनरल इंश्योरेंस है इसने फ़ोन पे के साथ पार्टनरशिप की है, जिसके किसके लिए? डिजिटल मोटर इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स के लिए। तो फ़ोन पे कस्टमर अब यदि एडलविस जनरल इंश्योरेंस की कोई इंश्योरेंस पॉलिसी चाहते हैं तो अपने फ़ोन पे ऐप से उसको ले सकते हैं। फाइनेंशियल सॉफ्टवेयर एंड सिस्टम्स ने देश भर के अर्धशहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में 1000 स्मार्ट कैश फ्रेंचाइजी खोलने के लिए किस बैंक के साथ हाथ मिला है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसको कहूँगा बैंकिंग एस्पिरेंट के लिए। सही आंसर होगा option A. So financial software and systems has joined hands with CSB bank to open 1000 smart cash franchises in semi-urban and rural areas across the country. देखिए एक आपकी ये integrated payment products and payment processor company है financial software and system FSS जिसको आप बोलते हैं, इसने सीएसबी बैंक के साथ जो है भागीदारी की है। किस लिए? भारत भर में hyper local banking services provide कराने के लिए। तो इसमें क्या होगा, सीएसबी बैंक और एफएसएस ये दोनों मिलकर 1000 smart cash franchises semi urban और रूरल एरियाज में खोलेंगे, ताकि जो वहाँ के लोग हैं उनको फाइनेंशियल सर्विसेज अच्छे से प्रोवाइड कराए जा सके। आपको जानना चाहिए जो ये सीएसबी बैंक है इसको पहले कैथोलिक सीरियन बैंक लिमिटेड के नाम से जाना जाता था, अब इसको केवल सीएसबी बैंक के नाम से जानते हैं। और इसका जो हेडक्वार्टर्स है ये त्रिशूर केरल में है। इसके MD and CEO C V R Rajendran है।
तो देखिए यहाँ पर अगर हम स्मार्ट कैश से मतलब समझें तो जो स्मार्ट कैश फ्रेंचाइजीज होंगी इनमें क्या क्या मिलेगा? It will be equipped with a kiosk और अ माइक्रो एटीएम डिवाइस। ठीक है, यहाँ पर एक माइक्रो एटीएम डिवाइस भी आपको मिलेगा जिसके थ्रू आप कई सारी बैंकिंग और इन्वेस्टमेंट और क्रेडिट और इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स की जो है सर्विसेज का फ़ायदा ले सकते हैं। एक तरह का कियोस्क आपको मिलेगा, ठीक है, उससे आप ये सभी सर्विसेज यहाँ पर पा सकेंगे। आर एल जलप्पा का हाल ही में निधन हो गया, वे किस पेशे से जुड़े हुए थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So politician R L Jalappa passed away recently. जाने इनके बारे में, देखिए वेटरन कांग्रेस लीडर रहे, कांग्रेस के थे और यूनियन मिनिस्टर भी रहे हैं आर एल जलप्पा। इनका 96 एज में निधन हो गया है। आपको बता दें ये सबसे पहले कर्नाटका की चिकबल्लापुर कॉन्स्टिट्यूंसी से लोकसभा के लिए चुने गए थे जनता दल टिकट पर 1996 में। उसके बाद ये जो फ्रॉम फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रहे हमारे एच डी देवगौड़ा और आई के गुजराल, इनकी सरकारों में यूनियन मिनिस्टर फॉर टेक्सटाइल्स भी रहे हैं। निम्नलिखित में से किसे एयरबस द्वारा इंजीनियरिंग, निर्माण इंजीनियरिंग और सेवा रणनीतिक आपूर्तिकर्ता के रूप में चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So Tata Technologies has been selected by Airbus as an engineering, manufacturing engineering and services strategic supplier. ठीक है, तो देखिए ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। टाटा टेक्नोलॉजीज लिमिटेड को एयरबस द्वारा सिलेक्ट किया गया है, किस लिए? Engineering, manufacturing engineering and services strategic supplier के रूप में। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के अनुसार विजय माल्या, नीरव मोदी और मेहुल चौकसी जैसे भगोड़ों की संपत्ति बेचकर बैंकों ने कितने करोड़ रुपए की वसूली की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option B. So finance minister Nirmala Sitharaman said that banks have recovered rupees thirteen thousand हाँ thirteen thousand one hundred nine point one seven crore from the asset sale of fugitives like Vijay Mallya, Nirav Modi and Mehul Choksi. तो तेरह हज़ार एक सौ नौ दशमलव एक सात करोड़ रुपए यहाँ पर बैंक्स ने रिकवर किए हैं। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. The World Bank is made up of how many member countries? Answer is 189। Majhi Vasundhara Abhiyan was started by which state government? Answer is Maharashtra. What is India's rank in 2021 Mercer CFS Global Pension Index survey? Answer is 40th और आइसलैंड ने इसको टॉप किया है। Name the administrator and capital of Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu. Answer is administrator है प्रफुल्ल खोड़ा पटेल और कैपिटल है दमन।
Which country will shift to a working week comprising four and half days with a Saturday Sunday weekend? Answer is UAE, United Arab Emirates. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने काफ़ी अच्छे से आंसर दिया है और काफ़ी संख्या में आंसर दिया है। इसी तरह से फ्रेंड ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप पार्टिसिपेट करें। चलिए देखते हैं आज का असाइनमेंट क्वेश्चन। यदि आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। Who is the administrator of Union Territory of Chandigarh? Who will take over as India's next ambassador to China? The International Labour Organization is made up of how many member countries? According to the latest government data, the total number of accounts opened under Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana stood at how many crore? ठीक है, तो देखिए जो प्रधानमंत्री जनधन योजना है टोटल कितने करोड़ अकाउंट इसमें खुल चुके हैं ये आपको बताना है। हाल ही में गवर्नमेंट ने डेटा इसका प्रोवाइड कराया है। The World Economic Forum annual meeting has been deferred due to uncertainty over the Omicron outbreak. Where was the meeting scheduled to take place? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ना एक एनुअल मीटिंग होती है, किस जगह होती है, काफ़ी फेमस प्लेस है, वहाँ पर होती है। अगर कोई एक्सेप्शन ना हो तो वहीं पर हर साल होती है। ठीक है, तो ये आपको बताना है। ये हाल ही में जो है इसको डेफर कर दिया गया है ओमिक्रॉन के कारण। तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताया करें। साथ ही Current Affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.